वेरी वेरी गुड इविनिंग टू आल अफ यू तो डियर स्टुएंट लीनियर प्रोग्रामिंग में हम फॉर्मुलेशन हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है और पहले आप फॉर्मुलेशन करना सीख लिजिए उसके बाद उससे हम वेरिबल की डिसेंट वेरिबल की हम कैसे फांड़ट करेंगे यश आप सिंप्लेच मेघ्ट में सीखेंगे लेकिन मैं अगर एक ही साथ फॉर्मुलेशन पर भी फोकस कर गायम सासत में सिंप्लेच मेघ्ट पर फोकस कर वाऊ तो एक वोची इतना लेंग्धि हो जाएगा कि आप समझ्झे समझ्झे बीच में आ कि आपके एक्जाम में करी बार कोशन ऐसे आते हैं कि आपको डीजिएन वेरिबल की वेल्यू फांडट नहीं करना है आपको सिर्फ फॉर्मॉलेट करना है तो इसलिए फॉर्मॉलीशन सीख लिजे आज आज की लास में नेश्च क्लास से आपको मैं उस formulation में जो variable आपने लिट किया वो इसको decision variable कहते है उसकी value कैसे find out करेंगे वो आपको next class में वो आपको by simplex method आपको समझाए जाएगा देखो बच्चे देखीगा first question है साथ साथ आप भी formulation करें और आप comment box में लिखें कि आपका क्या answer आ रहा है question है आप person require 10, 12 and 12 units of a chemicals A, B and C respectively for this garden a liquid product contains 5, 2 and 1 unit of A, B and C respectively per jar and a dry product contains 1, 2 and 4 units of A, B, C per cartoon तो basically यहां से क्या समझाए आपको आपको आपके पास से पहले chemical के 3 types of chemical है तो chemical के बारे में आप यह लिखें पहले table बना लेंगे तब equation बनाना easy रहेगा chemicals है आपके पास में उसके बाद आपके पास में दो type के product है एक liquid product है एक आपके पास में बच्ची liquid product है और एक आपका dry product है क्लिर है तो क्या कर रहा है आप person require उसके पास में जो requirements की बात करें कि total requirements के 10, 12 and 12 units of chemical A, B, C chemical कौन कौन से मारे पास में A, B and C तो limitation of requirements है यहाँ पे जोसको जरूरत है limitation of requirements limitation of requires तो first आपके पास में A chemical आप person requires 10, 12 and 12 units of chemical A, B, C तो उसको पास में chemical A की requirement उसकी कितनी है 10, chemical B की requirement 12 and chemical C की requirement उसके पास में 12 है A, B, C, respect to league garden और liquid product contains 5, 2 and 1 liquid product के लिए क्या चाहिए 5, 2 and एक liquid product को बनाने के लिए जो मेरे पास में chemical A है वो मुझे 5 चाहिए, chemical B है, 2 चाहिए, chemical C है वो मुझे 1 jar चाहिए, respectively, per jar A dry product contains, अगर मैं 1 minute of dry products मना रहा हूँ तो 1, 2, 4 minutes of A, B and C चाहिए dry product के लिए 1, 2 and 4 चाहिए, per cartoon If the liquid product is sold, for rate 3 rupees per jar अगर liquid product जो है, बेचा जाए, sold तो अगर मैं बेच रहा हूँ, तो सामने वाले के लिए कोस्ट कितना आएगा जितने का बेच रहा हूँ, उतना ही सामने वाले के लिए कोस्ट होगा तो कोस्ट कितना आएगा, एक का 3 rupees आएगा और एक का कोस्ट कितना आएगा, 2 rupees हैगा, अभी तक हम मैक्सिमाइजेशन के बारे पढ़ रहेते हैं How many units of each product should be purchased if they minimize the cost of meet the requirement इस इस बार हम मिनिमाइजेशन के बारे में पढ़ रहे हैं कुछ नहीं, equation बैसी बनेगा तोड़ा सचेंज आगा, तो क्या को देखेगा पहला पी इसको देखो, पहला पी यह बनाया करो, इससा बो clear हो जाएगा कि मेरे पास में दो प्रोड़ेक्ट है, एक liquid product और एक dry product है और एज प्रोड़ेक्ट को prepare करने के लिए मुझे 3 types of chemical use कर रहा हूँ, chemical A, B and C clear है? और मैं अगर एक प्रोड़ेक्ट बना तो मुझे मेरे पास में minimum chemical A, जो मेरे use में आना है, limitation requirements of chemical A, मेरी है कम से कम 10 है और B है 12 है, C है मेरे बाद 12 है और अगर लिक्विड प्रोड़ेक्ट बना रहा हूँ तो मुझे A chemical 5 unit लेना है, B का मुझे 2 jar लेना है, C का 1 jar लेना है clear है? और मैं एक unit of जो लिक्विड प्रोड़ेक्ट है उसको बेचने 3 रुपे मेजता हूँ, तो सामना आने के लिए costing 3 रुपे की आती है dry product same इसी तरीके से है, तो आपको यहाँ पर formulation करना है, तो formulation में सबसे पहला point क्या आता है आपका, पताएए decision variable decision variable basically, आप क्या बनेंगे okay, let x1 is the number of product, liquid product unit of liquid product and x2 is the unit of dry product क्या मतलब है इसका क्या मतलब है इसका, इसका मतलब यह है क्या मतलब इसका, इसका मतलब अच्छे यह है कि जो आपका dry product है और जो आपका liquid product है कितने dry product आप बना रहे हैं और कितने आप liquid product बाई कर रहे हैं या बना रहे हैं क्या मतलब इसका बना रहे हैं तो कितने requirement है आपकी तो अगर आप x1 liquid product जाते हो और एक liquid product आपके पास में 3 रुपय का पड़ रहे हैं और आप उसकी कितने units ले रहे हैं अगर 2 units लोगे तो 6 रुपय के खडचा आजाएगा पांच लोगे तो 15 रुपय खडचा आएगा तो यह cost आपका जाएगा liquid product के उपपर clear है इसी तरीके से आपके पास में x2 क्या है unit of dry product और एक x2 product को buy करने में आपको कितना लग जाता है 2 रुपय लग जाता है तो अगर 5 x2 buy करने जाओ को 10 रुपय लग जाएगा और x2 number of dry product buy करोगे तो आप 2 into x2 लग जाएगा तो आप मैं यहां से कहां पर पहुच रहा हूँ आपको लेकर के जा रहा हूँ यहां सबसे पहले आप यह समझेंगे objective function अलग अलग खलर में करेंगे बहिए जब अलग चीज़ें पढ़ा रहते हैं objective function आपका बच्चे objective function क्या है तो objective function में अगर आप देखते हैं तो first of all आपको z equals to आपके पास में एक कोस्ट कितना आ रहा है 3 रूपीस और कितना buy कर रहे हो आप liquid product x1 unit तो total cost liquid product का इतना आ गया and dry product का एक कोस्ट कितना है 2 रूपीस और कितने number of unit आप buy कर रहे हो dry product x2 यह cost आ गया and इसको आप क्या करो प्लस करो ठीक है LLP classes जो आपके schedule में चल रही है जो time table आपके पास में TTS में evening में वो classes चलती रहेंगे आप लिने प्रोग्रामिंग की शाम को तो आपके पास में z equals to क्या है 3 x1 plus 2 x2 इस वन यह आपका objective function है इसी को मिनिमाइस करना है यह cost हो गया लिक्विड प्रोडट को अपर cost and dry product को अपर cost and total cost आ गया इस cost को आपका purpose का है minimize करना तो सवाल यह है कि liquid product मैं कितनी buy करूं और dry product में कितनी buy करूं कि जिससे कि मेरा total cost क्या हो जाए मिनिमाइद हो जाए तो number of unit जो आप निकालोगे वो तो आपको next class में simplest method में बताए जाएगा अब उसके बाद बच्चे बारी किस क्या एक constraint की है constraints constraints में बच्चे first of all आप यहां पर समझे कि आपको 5 आपके पास में liquid product कितना है आपके पास में X1 है ठीक है तो liquid product आपके पास में X1 है और liquid product आप उसको use कर रहे हो जब liquid product को आप तो उसमें आपके पास में basically chemical A जो है वो आप liquid product में 5 unit use कर रहे हो और chemical A को dry product में आप जो है 1 unit use कर रहे हो तो chemical A का कितना use हो पा रहा है chemical A का कितना use हो पा रहा है तो liquid product मेरे पास में कितने है liquid product मेरे पास में number of unit में liquid product कितना है x1 clear है या limitation of chemical A या requirements लिमिटेशन आफ क्या कह रहा है कुछिन में आप परसन रिक्वाइट 10, 12, 12 अब चैमिकल chemical A, B, C require of chemical A ठीक है तो first of all मेरे पास में liquid product x1 unit है ठीक है और मेरे पास में x2 dry product है और each x1 में chemical A की बात कर रहा है आप इज x1 chemical A 5 और एक यह कितना यूस करता है यह 5 और यह कितना यूस करता है यह 1 तो जो liquid जो मेरे पास में product है वो 5 unit है यूस कर लेता है chemical A का और जो मेरे पास में dry product है वो 1 unit है chemical A का और क्या किए कहा रहा हुआ है... कम से कम requirement कितना है यूज करने के लिए? कम से कम 10 है... minimum 10 है तो ''minimization के अंधर'' क्या होता है? कि जब आपके पास में requirement है minimum है मिनिमा में तो यहाँ पर आपके पास में less than करने लगे का यहाँ पर आपका ''more than का लगे का'' यह difference पस यहाँ पर आज़ा equation बनाने minimization में यह less than जो equals to होता था वो more than equals to equation constant के दिए डबल अप होंगे ठीक है बच्चे तो यह क्या होगे आपके पास में basically 5x1 plus x2 equals to more than 0 ठीक है and next इसी तरीके से अगर आप करेंगे मैं यहाँ बात कर रहा हूं require require of chemical b requirement of chemical b similar मेरे पास में chemical b की requirement क्या होता है वो देखते हैं chemical b दो चाहिए और दो इसको भी चाहिए तो liquid product को दो चाहिए और number of liquid product x1 है और dry product को भी दो इनिट चाहिए और यह इसका भी 2 x2 number of unit है तो total कितना मेरा यूज होगा तो requirement कम से कम कितना होन अच्छे इसके लिए limitations पर दिया हो 12 चाहिए चाहिए तुस्से ज्यादा भी चाहिए तुस्से ज्यादा भी चाहिए requirement of chemical B requirement of chemical B आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास में 1 and 4 चाह रहा है similar बनेगा ना बच्चे x1 plus 4 x2 is equal to and greater than 12 this one and final आप करेंगे x1, x2 is always equal to and greater than 0 एक गरबट किया हमने this one ठीक है सब्सक्राइए यह हो गया तो basically मेरे पास में क्या क्या equations आ गई है मेरे पास में एक तो आ गया z equals to 3 x1 plus 2 x2 एक मेरे पास में आ गया बच्चे 5 x1 plus x2 is equal to greater than 0 0 नहीं 10 ठीक है यह अगरबट किया हमने and एक आगे मेरे पास में 2 x1 plus 2 x2 is equal to greater than 12 और x1 plus 4 x2 is equal to greater than 12 clear है सब्सक्राइब आपको ही quit out and final final x1, x2 equals to 0 चीक है सब्सक्राइब बच्चे clear है सब्सक्राइब आगला कोश्चन आपके पाले में जाएगा आप ट्राइ करोगे चलो फिर आपको सब्सक्राइब आ गया तो फिर इस कोश्चन को करो भाई बड़े अच्छे से प्यार से मन लगा कर किस कोश्चन को करो देखिए बच्चे इस कोश्चन में क्या है तो क्या क्या है हमारे पास में यह सबको लिखना पड़ेगा लिख लेते हैं क्या क्या मेरे पास में वूड है प्लास्टिक है और स्टील तीन मेट्रियल है मेरे पास में और यह मेरे पास अबिलेबल कितना कितना है लिमिटेशन आफ मेट्रियल बोल सकता हूं इसको है न यह क्या है यह मेट्रियल है और यहां पर में लिख सकता हूं और क्या कर रहे हैं पर लगत पड़ लेते हैं The firm produces two products A and B Product A Product B And limitation of product Limitation of material Limitation of Limitation of material Now look, what is the word available in me? How much is the word available in me? Limitation of available material How much is the word available in me? 240 kg And plastic is 370 kg available And steel is 180 kg available The firm produces two products A and B Each unit of a product A required If I talk about A, what is the requirement? 1. Wood 3 units of plastic 2 kg Close off You can see it's steel What are you saying? Wood, plastic and steel respectively Now what is it? 1. 3 and 2 2. Close off Wood 1. What is it? 1. Wood 1. Wood 3. What is it? 1. Plastic and 2 Wood, plastic and steel respectively So the first one is wood, plastic and steel This one Product A This is the requirement Product B The corresponding requirement for each unit of product B I want to make a product B I want to make a product B I want to make a product B I want to make 3 unit of wood 4 unit of plastic and 1 unit of steel If A sales the 4 rupees And B for A A paid 4 rupees selling price And B paid 6 rupees में बीचा गया कि ट्रमाइन हाव मैने इटस ऑफ एब शुट भी प्रडियूस्ट तो अप्टेन दा मैक्सिमम ग्रोस इंकम इंकम और इवेन्यू बात एक ही होती है तो अगर एक चार रपे में बेच रहा हूं और मैंने पांच बना लिए तो बीस रुपे में बिकेगा आट लास्ट कोश्चिय में तो एक में होगे था ना काम नहीं अगली में होता है यह सुझवाए आपको अब चलिए इसके लिए मैं क्या करता हूं सबसे पहले अब्जेक्टिव फंक्शन अब्जेक्टिव फंक्शन ने पहले तो हम डिसीजन वेरिबल करेंगे ना डिसीजन वेरिबल लेट एक्स वन इस दा नंबर आफ यूनिट्स आफ प्रोड़क्ट ए तो प्रोड़क्ट ए कितने यूनिट आप सेल कर रहे हैं कितने यूनिट बना रहे हैं प्रोड़क्ट ए आप एक्स वन इस दा से पांच मेने बना दिया असे में उसको एक्स वन ले लिया दैन एंड एक्स टू इस दा नमबर आफ यूनिट्स आफ प्रोड़क्ट गी कोशन ने समझ मैं कोशन समझे विशल हूँ पहले कोशन कै पुरा मेरे पास में, दो प्रोडट मुझे बनाने हैं या बचेने हैं, प्रोड़ट ए ने प्रोड़ट भी प्रोड जो आपका steel यूज हो जाता है अप्रट बनाते हैं इसका एक इनुट बनाने में आपको बूर्ट प्लास्टिक एन स्टील इतना इतना यूज हो जाता है धाने अखना टोटल बूर्ड आपके पास ने टूफॉर्टी केजी ए तो इस प्लास्टिक 370 एन इस्टील 180 केजी बनाएंगे उसी नुम्बर फ इनुट को हम डिसन बैरिबल कहते हैं ठीक है अब यहां पर आप देखेंगे अबजेक्टिव फंक्शन अबजेक्टिव फंक्षिन objective function क्या होगे मेरे पास में एक कितने का बिक्र में 4 रुपए में तो अगर 14 रुपए में एक लगे तो तोटल ब्रोट करे अ को बेचे नहीं से कितने इतने रुपय मुझे प्रोड़क्ट एस आएंगे और इतने रुपय मुझे प्रोड़क्ट एस आएंगे एक छे में बिक रहा है और वो तोड़की नम्र उनिट कितनी एक्स टू है clear ये बच्चे तो total मेरे पास में इतने आएंगे ये मेरे पास में क्या है मुझे इसी को maximize करना है then z equals to 4x1 plus 6x2 is this clear ये बच्चे सब्सक्राइब को कुछ संदे है तो आप पूछेंगे चलो आगे बढ़ते हैं फिर अब constraint के उपर आजाते हैं भी ये constraint हम ये करते हैं available of limitation of wood limitation of wood की limitation की बात करते हैं तो x1 तो मेरे पास में प्रोड़ेट ए है x2 तो number of unit प्रोड़ेट बी है प्रोड़ेट ए मेरा कितना wood ले रहा है एक और भी तीन तो एक unit एक लेता है तो x1 है तो इतना ले जाएगा मेरा और x2 बी प्रोड़ेट मेरा एक बी प्रोड़ेट को बनाने में एक बी प्रोड़ेट को बनाने में तीन unit चले जाते हैं तो x2 numbers में है तो कितना ये 3 kg wood जो है 3 kg wood जो है एक x2 बराने में लग जाते है तो number of x2 से multiply कर दूँगा तो x2 को कितनी requirement है wood की दोनों की requirement किससे काम होने चीए क्या limitation से इसकी तू फॉट्टी similar plastic तीन चार plastic के अगर मैं बात करता हूँ limitation of plastic तो प्लास्टिक के मैं limitation की बात करता हूँ तो मेरे पास में 3,4,3,70 कितने है एक्सवन number of unit of product A है और एक को एक product A को 3 kg लग जाता है और अगर मैं एक बनाओ product B को तो उसमें 4 kg लग जाता है तो जितने बना रहा हूँ तो उतनी requirement मेरी plastic के आगी B में और उतनी आगी मेरे A में तो इक कितने होने चीए 3,70 से लेस होने चीए clear है and steel limitation of steel limitation of steel and x1 x2 less than equal to वह यह होने आगा नहीं 180 to 1 यह सज में क्या है 1 unit अगर आप product A का बना रहे हो तो उसमें 2 kg आपका steel चला जाता है अगर आप जितनी इट बना रहे हो उससे आपका 180 हो सकता है उससे कम उससे ज्यादा नहीं हो सकता है यह आपके आपके पास में क्या हो गया यह आपके पास में फॉर्मिलेशन हो गया है तो उसमें profit maximize करने की बात करता बच्चे आप से ठीक है है ना जब सेलिंग प्राइस और कोस्टपाइस Bride दोनों होता तो उसमें बोलता profit maximize करो तो profit की requirement होती तो मैं सेलिंग प्राइस मैनस कोस्टपाइस गरके profit निकालता clear है एक बच्चा कह रहा है सर सेलिंग प्राइस और कोस्टपाइस दोनों होता तो मुझे अपने पास में क्या रखना पड़ता तो आपके question में clearly mention होता कि profit maximize करो और profit चाहिए था आपको profit की requirement थी आपको युकि आप objective function में profit maximize करेंगे तो आपको profit की need है तो profit कैसे बनाएंगे आप तो profit बनाने के लिए आपको selling price minus cost price करोगे तो profit आएगा मैंने next question रखावा ऐसा उसमें देखेगा